आदिवासियों के गाँव से एकेवीएन मेघनगर पानी लेता है और उस, उसी पानी को जहरीला करके वापस छोड़ देता है। नतीजा, आदिवासी गाँव में जो जानवर हैं वो इस पानी को पी के मर रहे हैं। भूमिगत जल खराब हो रहा है, नदी नालों का जल लाल हो चुका है, मछलियां मर रही हैं और इससे पूरे ग्रामीण इलाके में भय और गुस्से का वातावरण है। ताज़ा गुस्सा तब फूट पड़ा जब झाबुआ मेघनगर के बीच गारिया नाले के पास एक नील गाय मृत पाई गई। ग्रामीणों का आरोप है कि नील गाय इसी दूषित पानी को, लाल रंगीन पानी को पीने से इसकी मौत हुई है। एक सप्ताह पहले भी एक गाय की मौत हुई थी, मछलियों की मौत हो चुकी है, लेकिन प्रशासन पर कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। आज नाराज ग्रामीणों ने चक्का जाम कर दिया। उसके बाद प्रशासन ने आकर समझाइश दी। एक सप्ताह के आश्वासन पर ग्रामीण माने, लेकिन कहा कि एक सप्ताह में ठोस कार्रवाई नहीं हुई तो वो एकेवीएन यानी औद्योगिक क्षेत्र को जाने वाला जल, अनास नदी का जल बंद कर देंगे। देखिए पूरी रिपोर्ट। झाबुआ मेघनगर रोड पर गारिया नाले पर चक्का जाम कर रहे ये ग्रामीण दरअसल बीते कई महीनों से गुस्से में हैं। वजह है कि इलाके से अनास नदी से पानी मेघनगर के औद्योगिक क्षेत्र के लिए लिया जाता है, जहां पर केमिकल फैक्ट्रियां दूषित और प्रदूषित पानी फिर से नाले में रिलीज कर देती हैं। नतीजा, आसपास के दर्जनों गांव में भूमिगत जल प्रभावित हो रहा है, नदी नालों में बहने वाला पानी बेकार हो गया है, केमिकल युक्त तो पानी जानलेवा हो गया है। कभी मछलियों की मौत होती है तो कई बार जो पालतू पशु हैं वो मर जाते हैं। ताज़ा कड़ी में एक नीलगाय की मौत हो गई है। ग्रामीणों का कहना है कि एक सप्ताह पहले एक गाय की भी मौत हो गई। लगातार वो शिकायत कर रहे हैं, लेकिन प्रशासन के अधिकारियों के कानों में जू नहीं रेंग रही है। ऐसे में परेशान ग्रामीण और आदिवासी, उनका गुस्सा आखिरकार फूट पड़ा और उन्होंने अपनी बात को शासन तक पहुंचाने के लिए अचानक चक्का जाम कर दिया। चक्का जाम की सूचना पर पुलिस प्रशासन के तमाम अधिकारी पहुंचे, समझाइश की कोशिश की। काफी गुस्से के बाद अंततः ग्रामीण माने, लेकिन ग्रामीणों की अपनी पीड़ा है। सुनिए क्या कह रहे हैं ग्रामीण।
हमारी मांग ये है कि यहाँ जो मेघनगर में कुछ केमिकल फैक्ट्रियाँ है, जो हमारे इस गारिया नाला में आए दिन केमिकल का जो पानी है, हमारे इस पानी में केमिकल पानी छोड़ के हमारे गारिया नाला को प्रदूषित कर रहे हैं। इसके पहले सप्ताह भर पहले हमने एसडीएम साहब, तहसीलदार साहब सबको अवगत करवाया था कि हमारे गांव की ये पास में काका की गाय भी मर गई थी, उस पर भी कोई एक्शन नहीं हुआ, आज तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है और आज नील गाय मरी हुई है। इसमें इस गारे नाले में जीव जंतु, मच्छी, मेंढक जितने भी सारे जीव थे सब मर गए हैं, तो अभी तक कोई एक्शन नहीं हुआ। तो मजबूरी में इस सभी जनता के सहयोग से सबने ये बोला कि जब तक फैक्ट्री पे लोक नहीं हो जाता, जब तक सील नहीं होती है, हमारा आंदोलन जारी रहेगा।
इसके पहले आपने आवेदन दिया था कहीं किसको दिया?
इसके पहले हमने आवेदन किया था और तहसीलदार साहब को बुला के अवगत भी करवाया था, या मौके पे दिखाया भी था, गाय भी दिखाई थी, उसके बाद यहाँ के जो जीव जंतु मरे हुए थे तहसीलदार साहब को मौके पे बुलवा के दिखा दिया था। तो आज तक कोई कार्रवाई नहीं हुआ है। तो हम प्रशासन से ये अपेक्षा करेंगे कि इस जो केमिकल फैक्ट्री का स्थायी निराकरण किया जाए, चाहे उसको सील करो या इसका कोई नया समाधान किया जाए, ताकि इस गारे नाले में कोई प्रदूषित पानी फैक्ट्रियों का नहीं आना चाहिए। ये हमारी मांग है।
ग्रामीणों ने चक्का जाम तो कर दिया, अपनी बात भी सरकार तक पहुँचा दी, साथ ही साथ ग्रामीणों ने चेतावनी भी दे दी है कि अगर एक सप्ताह के भीतर ये सब एकेवीएन का प्रदूषित पानी आना बंद नहीं हुआ या उनके इलाके के नदी नालों में इसी तरीके का रंगीन और केमिकल युक्त पानी आता रहा तो वो पूरे एकेवीएन के इलाके को पानी की सप्लाई को बंद कर देंगे, क्योंकि बुनियादी तौर पर आदिवासियों का इस जल जंगल जमीन पर हक है और अगर उन्हीं के जल जंगल जमीन खेत खलियान खराब हो रहे हैं तो ये स्वाभाविक रूप से उनका अधिकार है कि चंद मुट्ठी भर उद्योगपतियों के लिए वो इलाके के जल जंगल जमीन को खराब नहीं होने देंगे। देखिए उनकी चेतावनी क्या है।
मैं भी जनपद प्रतिनिधि के साथ हूँ और मेघनगर में जो केमिकल फैक्ट्रीज हैं वो बंद होनी चाहिए, क्योंकि हमारे गाँव का यहाँ बहुत नुकसान हो रहा है। हम यही चाहते हैं कि वो फैक्ट्री बंद हो जाए बस।
लगातार लगातार ये समस्या आती रही है। हमने सात दिन का लास्ट एंड फाइनल आश्वासन लिया है। इसके बाद अगर एक्शन नहीं आता है तो एकेवीएन में जो पानी जाता है हमारे अंतरवेलिया के अनास नदी से, तो वो पानी हम लोग बंद कर देंगे और इस गाले गारे नाले में वो पानी, इसकी जो पाइप फोड़ के इसी गारे नाले में वो पानी हम छोड़ देंगे, ताकि हमारे आसपास हम फसलों में पानी घुमा सकें। इसलिए वही पानी हम यहाँ छोड़ देंगे ताकि हमारा स्वच्छ पानी मेघनगर में नहीं जाने देंगे, क्योंकि दो से तीसरी बार हो गया है। अब हम प्रशासन से मांग नहीं करेंगे अगर कार्रवाई नहीं होती है तो।
आपको कौन सी फैक्ट्री का लगता है जिसका केमिकल पानी है?
इसमें मेघनगर की सभी फैक्ट्रियों का मामला है सर।
मेघनगर में तो केमिकल की बहुत सारी फैक्ट्रियाँ हैं।
ये कृष्णा फैक्ट्री के आसपास दूसरी है और सब फैक्ट्रियों का पानी इसमें आता है। जितनी भी केमिकल फैक्ट्रियाँ हैं प्रशासन को ध्यान में है, सारी फैक्ट्रियाँ बंद हो जाए या सील करना पड़े वो सील करे, लेकिन यहाँ पानी नहीं आना चाहिए। धन सिंह भुरिया, जनपद सदस्य, अंतरवेलिया।
इस धरना प्रदर्शन और आक्रोश के और चेतावनी के बाद प्रशासन ने आ, कहा है कि वो एक सप्ताह के भीतर मामले की जाँच करेंगे और ठोस निराकरण का प्रयास करेंगे। लेकिन ये बयान वो बयान लगता है जो एक औपचारिकता के तौर पर दिया जाता है। क्या तहसीलदार को इस ये अधिकार है कि वो एकेएन की औद्योगिक नीति के अनुरूप शासन को इस तरीके का पानी रिलीज करने के रोकने संबंधी व्यवस्था कर पाए? फिर भी क्या कहा तहसीलदार ने, सुन लीजिए।
ग्रामीणों की समस्या ये थी कि जो हमारे ए के से जो इंडस्ट्रियल एरिया से जो पानी आता है, उसमें कुछ रासायनिक तत्व मिलके आते हैं, उससे कुछ नीलगाय मरने की सूचना प्राप्त हुई है हमें, है ना। इस संबंध में चक्का जाम किया था, है ना, जिसे हमने आपसी बातचीत करके विधिवत कार्रवाई करने का आश्वासन देके इसको समाप्त करा दिया और चक्का जाम हमने आज खुलवा दिया है।
क्या कार्रवाई करेंगे सर?
कार्रवाई हमने पूर्व में भी हमने जांच करी इस, इसके संबंध में और वरिष्ठ को और जो प्रदूषण अधिकारी जो रहते हैं हमारे, उससे उन उनके साथ हमने जांच करके वरिष्ठ को जानकारी भेज दी है, ठीक है। और अभी इसका पीएम कराया जाएगा और जो भी तथ्य सामने आएंगे वरिष्ठ को इसकी रिपोर्ट भेजी जाएगी।
क्या ग्रामीणों ने कुछ समय सीमा की?
ग्रामीणों ने सात दिन की समय सीमा दी है, उस उस समय सीमा के अंतर्गत हम कार्रवाई करके प्रेषित कर देंगे।
ओद्योगिक क्षेत्र में तमाम केमिकल फैक्ट्रियां हैं जो गुजरात से उठकर मेघनगर के आसपास आ गई हैं। ट्रीटमेंट प्लांट के नाम पर तमाम दावे होते हैं, समितियां बनती हैं, औपचारिकता के तौर पर एक दो फैक्ट्रियां बंद कर दी जाती हैं, फिर चालू कर दी जाती हैं। तमाम सियासतदान और अफसर इस सब गठबंधन में मिले हुए हैं। स्थानीय आदिवासी परेशान हैं, उनकी जल जंगल जमीन फसलें तमाम खराब हो रही हैं, उनके पालतू पशु मारे जा रहे हैं, लेकिन सियासतदान खामोश हैं। आज अंतरवेलिया में तमाम चीज़ हुई, इंतज़ार है कि इन ग्रामीणों के बीच में आखिरकार कौन सा एमएलए पहुंचेगा और कब पहुंचेगा और क्या वो इनके साथ धरना देगा। इंतज़ार करते हैं, वरना एमएलए साहब का भी हिसाब करते हैं।